अगर आप ढूंड रहे चिकन और राइस रेसिपीज में कोई हिडन जेम जिसे खा कर हिल जाए आपका पूरा का पूरा सिस्टेम तो ज़रूर ट्राइ करें ये मसालेदार चिकन पुलाओ टाइप आइटेम और बेस सब्सक्राइबर कमेंड को मेरी तरव से मिलेगा एक कस्टम एपरियन सीधा शुरू करते हैं रेसिपी छूँकर आपके चरण आज सीधा रेसिपी की सवारी करते हैं, तैयारी आप साथ साथ करते जाना, एक किलो चिकन को सबसे पहले मैरिनेट करना है एक निम्बू के रस से, देड़ सो ग्राम दही, मसाला चाकू पर रखे एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून लाल म मसाला या बिर्यानी मसाला जो आपके हत्ते चड़ जाए, एक टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च, तीन चौथाई टीस्पून सौंफ पाउडर, तीन चौथाई टीस्पून जीरा पाउडर, और देर टेबल स्पून अधरक लेसोन का पेस्ट, इस मैरिनेशन में ढखक क 15-20 मिनट के लिए छोड़ने, एक कडाई में डाले 5 टेबल स्पून तेल और 1-2 टेबल स्पून घी, अब सारे चिकन के पीसेज को इसमें फ्राई करें, मिडियम हाई फ्लेम पर 80-90 प्रतिशत तक पकने तक, फ्लेम का बराबर ध्यान रखे क्योंकि अगर कम हुआ तो पीस इसी में समा गया है, अब इन पीसेज को निकाल कर साइड में रख ले, और कुछ छोटे मोटे पीसेज बचे हो तो उन्हें भी जल्दी तल कर वहां से हटाएं, अब इसी धदकते हुए तेल में डाले 2 तेज पत्ते, 4 छोटी लेची, 2 बड़ी लेची, 5 लॉंग, 1 चक्री फूल, धाइच दालचीनी और एक टीस्पून काली मिर्च, अब इन सब को हाई फ्लेम पर भून ले, 45 सेकेंड तक डॉट, अब डाले 6 पतली फांकियों में कटे हुए प्याज, प्याज को भूने हाई फ्लेम पर 3 मिनट के लिए, फिर 10 लहसुन की कलियों, 2 इंच अद्रक और कुछ धनिया की डंडियों को ऐसे कूट कर अंदर डाले, अब इन सब को हाई फ्लेम पर भूने कुल 4 मिनट के लिए, अब आगई टमाटर की बारी और इन सारे मसालों की फुलवारी, तीन चोथाई टेबलस्पून नमक, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला या बिर्यानी मसाला जो हत्ते चड़े, और आधी टेबलस्पून जीरा पाउडर, अब इन साब को टमाटर के साथ मीडियम फ्लेम पर भूने, 4 मिनट के लिए, इसके बाद इसमें एक कप पानी डालकर मिला दे, फ्लेम लो कर दे और इसे ढख कर पकने दे लगभग धाई मिनट के लिए, ढखकन खोलकर अच्छे से मिला दे, एक आज मिनट, फिर थोड़ा सा मसाला निकाल कर साइट रख ले चिकन के उपर अलग से डालने के लिए, बाद में, बचे हुए मसाले में 600 ग्राम भिगोई हुई बासमती चावल डाल दे, और उपर से थोड़ा धनिया और पुदीने के पत्ते निचावर कर दे, अब इन सब को अच्छे से हाई फ्लेम पर भून ले एक मिनट के लिए, हलके हाथों से ताकि चावल तूटे ना, अब इसमें पांच कब पानी डाल कर फ्लेम हाई पर कर दे, लगबग चार से पांच मिनट में उपरी सता का पानी कम होने लगेगा, तब तक बिना ढ़के फ्लेम हाई पर ही उबलने दे, जब उपरी सता का पानी अल्मोस सूख जाए, तब फ्लेम लो पर कर दे, और फ्राई किये हुए चिकन के सारे पीसेज को मैदान में बिच्छा दे, अब वो निकाला हुआ मसाला सारे चिकन के पीसेज के उपर बराबर या अबराबर तरीके से फैला दे, तीन से चार कटी हुई हरी मेच उपर डाले, और डाले एक टेबल स्पून घी घुमा कर, अब इन सब को लो फ्लेम पर ही ढख कर पकने दे, लगबग 18 मिनट के लिए जब तक चावल से सारा पानी सूख न जाए, मसालेदार पुलाव टाइप आइटम तयार हो गई हमारी, जिसमें चावल के कन-कन से लेकर मुरगी के तन बदन में मसाला लिप्टा हुआ है, मसाले इसमें कोई ज्यादा नहीं है, बस उतना ही डाला है जितना एक किलो मुरगे और छे सो ग्राम चावल में डालते हैं, बस पकाने का तरीका ऐसा है कि कन-कन मसालेदार है, एक एक पीस रसदार है एक एक निवाला जाएकेदार है तभी तो ये रेसिपी आपके लाइक और कमेंट की हकदार है